अस्सलाम दोस्तों, नमस्ते, सत श्री अकाल। खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल HerboHealth में। क्या आप अपनी सेक्स पावर बढ़ाना चाहते हैं? तो दोस्तों आज मैं लेकर के आया हूँ आपके लिए एक बहुत आसान सा नुस्खा जिससे आप अपनी सेक्स पावर को बढ़ा सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। और उसके लिए आपको सिर्फ लेना है desi ghee. जी हाँ दोस्तों, desi ghee जो कि एक डेयरी प्रोडक्ट है और मिल जाएगा आपके घर में भी होगा, आराम से आपको मिल जाएगा। ये भैंस का या फिर और जानवर होते हैं उनका भी desi ghee होता है। desi ghee का जो केमिकल कंपोजिशन है वो ये है कि ये सैचुरेटेड फैटी एसिड होता है। इसके बारे में ये कहा जाता है कि इसका ज़्यादा सेवन करने से नुकसान हो सकता है, लेकिन इसके उल्टे यदि इसको अप्लाई किया जाए यानी इसकी मालिश की जाए तो इससे बहुत फ़ायदे होते हैं। और आज की जो वीडियो है वो है Talwo Par Desi Ghi का malish से क्या फ़ायदा आपको होगा सेक्स पावर बढ़ाने में। जी हाँ दोस्तों, जब आप तलवे पे यानी कि जो आपका पैर का नीचे वाला हिस्सा जिसको सोल कहते हैं उस पर desi ghee से malish करेंगे तो उससे आपको बहुत फ़ायदे होते हैं। जैसे कुछ जनरल फ़ायदे बताता हूँ। अगर किसी को हड्डी रोग प्रॉब्लम है, कैल्शियम की प्रॉब्लम है तो उसमें मदद करता है। हड्डियों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है तो वहाँ पर फ़ायदा करेगा। पैरों में जलन रहती है, desi ghee से malish करिए, फ़ायदा मिलेगा। शुगर के रोगी हैं, मधुमेह के रोगी हैं, desi ghee से तलवे पे malish करिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। पैरों की जलन बंद हो जाएगी और आपको आराम मिलेगा। आँखों की रोशनी की बात करें कि बिनाई कम है, रोशनी कम है, तो उसमें भी desi ghee से अगर आप malish करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। तो ये बिल्कुल उल्टा हुआ, एक तरफ तो कह रहे हैं कि नुकसान दे सकता है खाने में, लेकिन लगाने की जहाँ बात आ रही है, अप्लाई करने की जहाँ बात आ रही है तो वहाँ पे बहुत फ़ायदा होता है। लेकिन दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो है कि कैसे आप अपनी सेक्स पावर को बढ़ा सकते हैं Talwo Par Desi Ghi की malish करने से। तो आज मैं तरीका बताऊंगा आपको कि किस तरह से आपको malish करनी है और कैसे आपको उससे फ़ायदा पहुंचेगा। क्या आप छोटे लिंग से pareshan हैं? आपके लिंग का साइज़ कम है, लंबाई कम है, मोटाई कम है, लिंग में टेढ़ापन है, तो उसके लिए विकल्प है आपके सामने ये चार्जिंग वाला पंप, जिससे आपको एक्सरसाइज करनी है, ऑयल से malish करनी है, जिससे फ़ायदा ये होता है कि लिंग की लंबाई बढ़ेगी, मोटाई बढ़ेगी, लिंग का टेढ़ापन दूर होगा। ये चार्जिंग वाला पंप आप हमारे से मंगाइए, दिए गए नंबर पर कॉल करिए। तो दोस्तों जैसे मैंने वीडियो के अंदर कहा आपसे कि सेक्स पावर बढ़ती है, सेक्स पावर यानी कि संभोग की शक्ति बढ़ती है। अब देखिए संभोग की शक्ति तीन बातों पर निर्भर करती है। नंबर एक, कामेच्छा की कमी होना, यानी कि आपका संभोग करने का मन ही नहीं करता। नंबर दो होता है कि लिंग में तनाव की कमी होना, लिंग में ढीलापन होना, उसको कहते हैं इरेक्टाइल डिसफंक्शन। और नंबर तीन क्या होता है, शीघ्र पतन होना, जिसको कहते हैं प्री मैच्योर एजुकुलेशन। ये तीनों समस्याएं इसके malish करने से आपको फ़ायदा मिलेगा। अब नंबर एक बात करें जैसे कि हम संभोग की कमी, संभोग की इच्छा में कमी होना। अब ऐसा क्यों होता है? देखिए एक तो उम्र बढ़ने से ऐसा हो जाता है, या अत्यधिक किसी ने हस्तमैथुन किया हो या अत्यधिक संभोग किया हो तो उसकी वजह से भी ऐसा हो जाता है। जब आप Talwo Par Desi Ghi से malish करेंगे तो ये आपकी संभोग की जो शक्ति है उसको बैलेंस करेगी, संतुलित करेगा। फिर दूसरी बात है लिंग में ढीलापन होना, यानी कि तनाव में कमी होना। जब आप desi ghee से अपने पैरों के तलवों पे मालिश करते हैं तो ये आपके लिंग में तनाव को बढ़ाएगा। अब तनाव की कमी क्यों हो जाती है? तनाव की कमी ज़्यादा अगर किसी ने हस्तमैथुन किया है तो इसकी वजह से भी तनाव में कमी हो जाती है, या फिर किसी इंटरनल वीकनेस की वजह से, किसी बीमारी की वजह से भी तनाव में कमी आ जाती है। तो लिंग में तनाव को बढ़ाने के लिए जब आप Talwo Par Desi Ghi se malish करेंगे तो आपको लिंग में अच्छा तनाव आएगा, सख्त इरेक्शन मिलेगा। और नंबर तीन है टाइमिंग की कमी होना, यानी कि प्री मैच्योर एजुकेशन, शीघ्र पतन की समस्या होना। शीघ्र पतन की समस्या भी इसी वजह से होती है, अत्यधिक हस्तमैथुन करना, किसी बीमारी की वजह से, या स्किन का सेंसिटिव हो जाना, ये सारी वजह होती हैं शीघ्र पतन की भी। तो दोस्तों जब आप desi ghee से पैरों के तलवों पर मालिश करेंगे तो आपको जो शीघ्र पतन की समस्या है उसमें राहत मिलेगी। तो तीनों ही समस्याओं में आपको फ़ायदा मिलने वाला है जब आप desi ghee से अपने तलवों पर मालिश करते हैं, massage करते हैं। तो ये तो हुए फ़ायदे। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि तलवों के ऊपर कैसे आपको desi ghee se malish करनी है। तो गौर से देखिएगा कि मालिश करने का तरीका क्या है। सबसे पहले तो आप ग्लव्स पहन लें। ग्लव्स पहनने के बाद ऐसे अपनी उंगलियों को desi ghee में बिल्कुल इस तरह से डुबो करके अब फिर आपको ऐसे पहले पूरे पैर पर, उंगलियों पे ख़ास तौर से उंगलियों के बीच में, अंगूठे पर, चारों उंगलियों के ऊपर आपको ऐसे करके और ये पूरे पैर के ऊपर आप घी को लगा दें। जब ये आप लगा दें तो ध्यान रखिए कि थोड़ा-थोड़ा आप दबाते हैं, एक हाथ से सपोर्ट ले लें, ऐसे सपोर्ट लेकर के इसको दबाते रहें और दबाते हुए आपको ऐसे करना है। देखिए ऐसे ऊपर से नीचे की ओर को दबा करके करना है। साइडों में भी अगर ऐसे करेंगे तो अच्छा रहेगा। ये देखिए अब उंगलियां आप कैसे करेंगे, उंगलियों के लिए आपको ये करना होगा, ऐसे अंगूठे से दबा करके ऐसे उंगलियों पे करेंगे। ये सारी उंगलियां आप ऐसे, ये, ये तरीका होगा मालिश करने का। फिर बता दे रहा हूँ, ऐसे ये दबा करके घी आपने लगाया, उसके बाद ऐसे आपको दबा करके ये करना है। तो ये आपको मालिश करनी है इस तरह से। और मालिश जब तक करनी है जब तक पूरा पैर आपका घी से तरना हो जाए, यानी कि पूरे पैर पे आपके घी लग जाए, पूरे पैर की आपकी मालिश हो जाए, चाहे इधर वाला हिस्सा हो ये, चाहे वो ये वाला हिस्सा हो। तो ये पूरा पैर जब आपका मालिश हो जाए तो अब आपको क्या करना है कि ऐसे ही रात को आपको सो जाना है और सुबह में आपको धो लेना है, इसको साफ़ कर लेना है, क्योंकि देखिए घी है, चिकनापन होगा, तो थोड़ा एहतियात से इसको आप सर्फ से, साबुन से धो लें। तो ये आपकी एक दिन की मालिश होगी। फिर अगले दिन भी आपको ऐसे ही करना है रात को। और दोस्तों ध्यान रखिए, यहाँ तो मैंने अपने क्लिनिक के ऊपर जो आपको दिखाया है ये एक पैर के ऊपर करके दिखाया है, आपको दोनों पैर के ऊपर करना है। जैसे कि एक पैर की मालिश करी आपने दबा करके, ऐसे ही आपको दूसरे पैर की भी मालिश करनी है। और मालिश करने के बाद रात को सो जाना है। सुबह में साबुन से सबसे पहले इसको आप धो लें, सुखा कर लें, फिर नेक्स्ट डे आपको फिर ऐसे करना है। तो ये आपको जब आप इससे मालिश करेंगे तो आप कुछ दिनों के अंदर पाएंगे कि यदि आपके अंदर संभोग की शक्ति कम थी, संभोग की इच्छा कम थी, तो वो संतुलित हो जाएगी। यदि आपके अंदर टाइमिंग की कमी यानी कि प्री मैच्योर एजुकेशन की समस्या थी तो वो ठीक हो जाएगी। और यदि आपके अंदर समस्या थी कि लिंग में तनाव की कमी थी तो मेरे भाई वो भी आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों ये एक कोशिश थी आप तक एक नुस्खा पहुंचाने की, जो कि आसान तरीका है, आप इजीली घर में इसको कर सकते हैं। आप इसको करके देखिए, उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? आप कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के वीडियो में इतना ही। डॉक्टर से कंसल्ट करने के लिए, अपनी प्रॉब्लम बताने के लिए दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। एक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।